Okay, so hello everyone, welcome to the HOMEO MEDICOS YouTube channel. तो आज हम अपनी ऑर्गेनन की सीरीज कंटिन्यू करेंगे nagendra babu वाली, ठीक है। तो आज जो हम पढ़ेंगे वो है aphorism number 3 and 4 from nagendra babu। तो शुरू करते हैं, पेज नंबर है 88। तो देखिए इसमें बताया गया है स्टार्टिंग में ही कि अभी तक जो हमने पढ़ा वो था कि फिजिशियन का मिशन क्या होता है, है ना, हाईएस्ट आइडियल क्योर क्या होता है, एक आइडियल क्योर क्या होता है। अब हम लोग ये जानेंगे इसमें एफोरिज्म नंबर 3 में नॉलेज ऑफ द फिजिशियन के बारे में कि एक फिजिशियन को क्या-क्या चीज़ों, किन-किन चीज़ों के बारे में नॉलेज होनी चाहिए ताकि वो सही मायनों में कहला सकता है तभी एक true practitioner of healing art, ठीक है। यानी कि अगर वो उसको एक फिजिशियन को इन सब चीज़ों की नॉलेज है तभी वो कहलाएगा एक true practitioner of healing art, और अगर उसको इन सब चीज़ों की नॉलेज नहीं है तो सही मायने में एक true practitioner of healing art नहीं कहलाएगा। ओके, तो कौन-कौन सी नॉलेज होनी चाहिए फिजिशियन के पास एक true practitioner of healing art कहलाने के लिए? सबसे पहली चीज़ तो ये है कि उसको नॉलेज ऑफ डिजीज होनी चाहिए। नॉलेज ऑफ डिजीज का मतलब उसको ये चीज़ पता होनी चाहिए कि डिजीज क्या होती है, डिजीज कैसे होती है, ठीक है, कैसे वो मैनिफेस्ट करती है, कैसे फिर वो अपने साइन एंड सिम्टम्स को प्रोड्यूस करती है एक्सटर्नल बॉडीज पे, मतलब डिजीज से रिलेटेड सारी चीज़ें जो है उसको मालूम होनी चाहिए। दूसरी चीज़ जो है उसको नॉलेज ऑफ मेडिसिनल पावर्स होनी चाहिए। Knowledge of medicinal power means कि है ना उसको मेडिसिन के बारे में नॉलेज होनी चाहिए कि मेडिसिन क्या होती है, कैसे बनती है, है ना, मेडिसिन क्या होती है, कैसे बनती है, उसके बारे में सब चीज़, उसके इफेक्ट्स क्या होते हैं, एसेट्रा एसेट्रा। मेडिसिन से रिलेटेड सारी मटेरिया मेडिका की उसको अच्छी नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है, है ना। और थर्ड थिंग है knowledge of application of knowledge of application of drug knowledge to disease knowledge, यानी कि उसको ये चीज़ देखिए जो उसकी मटेरिया की नॉलेज है, ठीक है, उसको ये चीज़ मालूम है मेडिसिन के बारे में, उसको पूरी नॉलेज है कि हाँ ये मेडिसिन, ये मेडिसिन इस चीज़ से बनती है, ऐसे ऐसे काम करती है, ये इफेक्ट्स प्रोड्यूस करती है, तो उसको उसी नॉलेज को, मेडिसिन की नॉलेज को डिजीज के अंदर जो है, जो डिजीज है उसमें अप्लाई करना आना चाहिए। यानी कि जो मटेरिया की नॉलेज है उसको डिजीज जो है ना, डिजीज की नॉलेज में उसको अप्लाई करना आना चाहिए, ठीक है। देन फिर इसमें क्या है, नॉलेज ऑफ, चौथा क्या है, knowledge of choice of remedy, यानी कि उसको सही रेमेडी चूज करना आना चाहिए। याद रखिए रेमेडी क्या होता है मैं फिर से बता दूं, देखो और तीन चीजें होती हैं, drug, medicine and remedy. Drug क्या होता है? ड्रग होता है कि कोई भी ऐसा सब्सटेंस क्रूड फॉर्म में जिसके अंदर मेडिसिनल प्रॉपर्टीज हो उसको और ड्रग कहते हैं, ठीक है। मेडिसिन क्या होती है? मेडिसिन वो होती है कि जब उसमें हम लोग है ना मेडिसिनल प्रॉपर्टीज जो है अराउज कर देते हैं, ठीक है, मेडिसिनल प्रॉपर्टीज जो लेटेंट फॉर्म में होती हैं उसको पोटेंटाइज वगैरह करके उसकी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज को अराउज कर देते हैं और ज्यादा इन्हांस कर देते हैं तो मेडिसिन बन जाता है, ठीक है। और रेमेडी क्या होता है? रेमेडी होता है कि पार्टी मेडिसिन अगर केस टेकिंग के बाद, ठीक है, पर्टिकुलर पेशेंट के लिए पर्टिकुलर मेडिसिन जो निकल के आती है उसको कहते हैं रेमेडी। यानी कि मान लीजिए मेरे लिए कोई अलग रेमेडी है, मेरी केस टेकिंग की मेरी टोटलिटी के अकॉर्डिंग मेरे लिए एक मेडिसिन बनी तो वो मेरी रेमेडी है, ठीक है। तो ये फर्क होता है ड्रग, मेडिसिन एंड रेमेडी में। तो इसमें दिया गया है knowledge of choice of remedy, यानी कि फिजिशियन को सही चॉइस ऑफ रेमेडी करना आना चाहिए, यानी कि उसको अच्छे से केस टेकिंग करके सही मेडिसिन निकालनी आनी चाहिए।
Then क्या है knowledge of pharmacy. Knowledge of pharmacy में ये है कि फिजिशियन को ये मालूम होना चाहिए कि दवाइयाँ कैसे बनती हैं, कैसे डिस्पेंस की जाती हैं, एसेट्रा एसेट्रा, पूरा जो है पोटेंटाइजेशन, ट्राइचुरेशन, इन सब की फार्मेसी की उसको पूरी नॉलेज होनी चाहिए। Then फिर सिक्स है नॉलेज ऑफ प्रॉपर डोज, उसको ये नॉलेज होनी चाहिए कि डोज कितनी देनी है, ठीक है, कितना, जैसे कि हम लोग है ना एक रहता है ना कि हमें टीडीएस में देना है, बीडी में देना है, ओडी में देना है, टंग डोज देना है, एलम पोटेंसी देना है, एसेट्रा एसेट्रा, इन सब चीज़ों की नॉलेज होनी चाहिए। Then फिर knowledge of repetition of dose, यानी कि दवाइयों को कितनी बार, कितने जल्दी रिपीट करना है, कितने बाद में रिपीट करना है, कब रिपीट करना है, उसको ये चीज़ ना मालूम होनी चाहिए। Then eighth है कि knowledge of obstacle of cure, यानी कि उसको ये इस चीज़ की नॉलेज होनी चाहिए कि जो क्योर के दौरान जो भी ऑब्स्टिकल्स आ रहे हैं, जो भी रुकावटें आ रही हैं क्योर में, उसको उसे कैसे दूर करना है, उसको इस चीज़ की है ना नॉलेज होनी चाहिए। ओके, और लास्ट पॉइंट है इसमें, in the fourth aphorism Hahnemann explain about knowledge, है ना, वही कि, uh, the things that knowledge of, तो ओवरऑल उन्होंने एफोरिज्म नंबर फोर में हैनीमैन ने बताया है कि उन सब चीज़ों के बारे में नॉलेज होनी चाहिए कि जो डिरेंज करती हैं हेल्थ को और कॉज करती हैं डिजीज को, उसकी नॉलेज होनी चाहिए, और उस चीज़ों को कैसे रिमूव करना है पर्सन से, उस चीज़ की नॉलेज होनी चाहिए। ओके, तो अब हम इन सारी चीज़ों को थोड़ा सा डिटेल में पढ़ते हैं। तो सबसे पहला था नॉलेज ऑफ डिजीज, ठीक है। इसमें देखिए नॉलेज ऑफ डिजीज में क्या दे रखा है कि जो होम्योपैथ हैं, है ना, होम्योपैथ की अप्रोच है ना डिजीज के लिए एलोपैथ से बहुत अलग होती है। कैसे? जैसे देखो होम्योपैथ जो क्या मानते हैं, होम्योपैथी के अकॉर्डिंग होम्योपैथ जो मानते हैं वो डिजीज को क्या मानते हैं, वो एक dynamic derangement of vital force मानते हैं। जबकि जो एलोपैथ, एलोपैथ्स होते हैं, एलोपैथ्स मानते हैं कि भाई आ, किसी मटेरियल बॉडी की वजह से हो रहा है, जैसे बैक्टीरिया वायरस एंड ऑल पूरा। और हम लोग क्या मानते हैं कि जो हमारी बॉडी, होम्योपैथ्स क्या मानते हैं कि जो हमारी बॉडी में जो मियाज्म है उनकी वजह से जो हमारी वाइटल फोर्स में डिरेंजमेंट हो रहा है ना, वो होता है डिजीज। तो हमारी डेफिनेशन डिजीज की अलग है एज कंपेयर टू एलोपैथ्स, उनकी डेफिनेशन ऑफ डिजीज अलग है, ठीक है। Then आगे इसमें दे रखा है कि ओके, हैनीमैन ने एक चीज एडवाइस की है कि जो हमें क्या करना चाहिए कि जो डिजीज को ना, अ, इसमें लिखा हुआ है Hahnemann advice to consider every case of disease as a new one. इसका मतलब क्या है, हैनीमैन का कहना था कि जो हर डिजीज को हमें एक नई डिजीज के तौर पे लेना चाहिए एंड उसी को, उसी के अकॉर्डिंग है ना हमें पेशेंट को, अ, एग्जामिन करना चाहिए, पेशेंट को रेमेडी प्रिस्क्राइब करनी चाहिए। किस तरीके से, मैं थोड़ा सा इसको एक्सप्लेन करता हूँ। जैसे कि मान लीजिए कि मैं हूँ, मुझे, अ, डायरिया है, मान लेते हैं, ठीक है, मुझे डायरिया है, तो और मान लीजिए मेरे साथ एक और पेशेंट आया है, है ना, उसको भी मान लीजिए है ना डायरिया, तो ये नहीं होगा कि जो मेरी मेडिसिन है वो जो मेरा केस है, क्योंकि दोनों केसेस है ना डायरिया के हैं, तो जो मेरा केस है सेम के सेम मेरी रेमेडी है ना उसको है ना वहां पे है ना दे दी जाएगी। नहीं, हर केस को नया मानना चाहिए, क्योंकि हम लोग ये मानते हैं होम्योपैथी में कि कोई भी डिजीज नहीं होती, मतलब एक कोई भी डिजीज नामक एक इकलौती चीज नहीं होती।
जो भी होता है एक बीमार पर्सन होता है, कोई भी पर्टिकुलर डिजीज नहीं होती। जैसे कि देखिए कि मान लीजिए मुझे डायरिया था, तो जो मेरी टोटलिटी निकली, जो मेरी केस टेकिंग के बाद टोटलिटी निकली वो अलग निकली, उसके अकॉर्डिंग मेडिसिन अलग है। जो दूसरा पर्सन है जिसको डायरिया था उसकी केस टेकिंग की गई, उसमें डायरिया का कॉज अलग था, तो उसकी टोटलिटी बना के है ना उसमें रेमेडी जो है उसकी अलग निकली, ठीक है। तो इसी वजह से हैनीमैन ने कहा कि जो हर केस है ना उसको एक न्यू वन के तौर पे लेना चाहिए, एक नए केस के तौर पे। ये नहीं कि है ना कि हमने सेम सेम डिजीजेस हैं तो है ना सेम मेडिसिन है ना चिपका दी, ऐसा नहीं करना चाहिए। ओके, इसमें आगे कहा गया है कि अकॉर्डिंग टू हैनीमैन, हैनीमैन का क्या मानना था कि किसी भी तरीके की कोई डिजीज नहीं होती। उन्होंने पर्टिकुलर डिजीज टर्म का यूज किया ही नहीं था। उन्होंने ये कहा था कि कोई भी डिजीज नहीं होती, एक बीमार पर्सन होता है। यानी कि मेरे अंदर मान लीजिए है ना कोई फिजियोलॉजी चल रही है, मेरे अंदर मान लो कोई इंटरनल ऑर्गन्स में कोई प्रॉब्लम है जिसकी वजह से मुझे जो है फीवर, नौशिया या इस सब की है ना सिम्टम्स आ रहे हैं, ठीक है। और मान लीजिए है ना और किसी कोई और है, मान लीजिए वही चीज सेम चीज है ना कि मेरे अंदर है ना कोई प्रॉब्लम है जिसकी वजह से मुझे फीवर एंड ऑल के सिम्टम्स आ रहे हैं, तो इसका मतलब ये नहीं है कि हाँ ठीक है फीवर और जो है नौशिया इसकी मेडिसिन हमने निकाल ली, ठीक है। दूसरा पर्सन आया उसने भी है ना वहां की फीवर नौशिया, तो ये नहीं कि दोनों उसको सेम दे देंगे, ठीक है, क्योंकि कोई डिजीज नहीं होती। होम्योपैथी में हम लोग है ना पर्टिकुलर डिजीज को लेके नहीं देते मेडिसिन, है ना। एक पर्सन जो होता है हमेशा कोई भी डिजीज नहीं होती, एक बीमार पर्सन होता है। यानी कि मैं हूं, मेरे अंदर किसी वजह से, किसी भी वजह से, किसी भी प्रॉब्लम की वजह से जो है साइन एंड सिम्टम्स आ रहे हैं in form of fever and nausea. यही एक दूसरा पर्सन है, दूसरे पर्सन के अंदर जो है फीवर किसी और वजह से आ रहा है, उसके जो बॉडी है उसके अंदर किसी और तरीके की है ना फिजियोलॉजी चल रही है, उसके अंदर किसी और तरीके की पैथोलॉजी चल रही है जिसकी वजह से है ना उसमें फीवर एंड नौशिया के सिम्टम्स आ रहे हैं, ठीक है। तो हम लोग जो है ना अलग अलग हैं, यानी कि मैं एक डिजीज्ड पर्सन हूं, ठीक है, कोई एक पर्टिकुलर डिजीज नहीं, यानी कि मेरे अंदर कोई पैथोलॉजी चल रही है जिसकी वजह से मुझे वो सिम्टम्स आ रहे हैं, ठीक है। दूसरा इंसान है उसके अंदर एक अलग पैथोलॉजी चल रही है, शायद उसकी वजह से ना दूसरे सिम्टम्स आ रहे हैं, ठीक है। तो सिंपल सी चीज यही है कि कभी भी कोई डिजीज पर्टिकुलर नहीं होती अकॉर्डिंग टू होम्योपैथी, एक डिजीज्ड पर्सन होता है, सिंपल वही है ना कि भाई उसके अंदर अलग सिम्टम्स इस वजह से आ रहे हैं उसकी टोटलिटी में क्योंकि भाई उसको कोई और दिक्कत है, लेकिन सिम्टम भले ही सेम हो लेकिन मेडिसिन सेम नहीं हो सकती। क्यों? क्योंकि उसमें डिजीज किसी और, मान लो उसमें किसी किसी सप्रेशन की वजह से है, मेरी जो डिजीज है, मेरी डिजीज है ना किसी और चीज की वजह से है, मान लो मैंने कुछ और खा लिया या कुछ ऐसा कर लिया, मतलब मेरा कॉज अलग है उसका कॉज अलग है, भले ही सिम्टम सेम हो, ठीक है। तो डिजीज्ड पर्सन होता है ना कि डिजीज, ओके। इसी वजह से हमें है ना ये रखना चाहिए कि हमें इंडिविजुअल अप्रोच रखनी चाहिए हर डिजीज के लिए, ओके। Then इसमें ये है आगे और नेक्स्ट पैरा में कि homeopathy will not neglect physiology and pathology. Homeopathy में कभी भी जो है ना फिजियोलॉजी या पैथोलॉजी को कभी भी नेग्लेक्ट नहीं किया गया। ये नहीं किया गया कि भाई हमें जानने की जरूरत ही नहीं है कि हाँ सामने वाले के अंदर क्या फिजियोलॉजी चल रही है, क्या पैथोलॉजी चल रही है। हमें ये भी जानना चाहिए कि सामने वाले के अंदर क्या फिजियोलॉजी चल रही है, क्या पैथोलॉजी चल रही है। ये सब हम लोग कैसे जानते हैं? केस टेकिंग से।
ठीक है। तो जो फिजियोलॉजी और पैथोलॉजी होता है वो क्या हमें बताता है, वो हमें बताता है नॉलेज ऑफ मैनिफेस्टेड डिजीज, कि जो डिजीज है वो किस तरीके की है, किस तरीके से वर्क कर रही है, ये सब चीजें हमें बताता है, ठीक है। क्या जब हम लोग है ना फिजियोलॉजी और पैथोलॉजी के बारे में जानते हैं, ओके। और ये जो चीजें हैं फिजियोलॉजी एंड पैथोलॉजी जानना, ये क्या करता है कि, अ, डायग्नोस करने में भी, डिजीज को डायग्नोस करने में भी है ना काफी हेल्प करता है, ठीक है। तो इसी वजह से जो है, but a homeopath will not stop with this, his aim to treat the individual who is sick, है ना, और गिवन, ठीक है। ओवरऑल ये है कि homeopath diagnose a pathological condition with the help of common symptoms. हाँ, तो भैया सिंपल सी चीज है, होम्यो इसमें आगे ये दे रखा है कि होम्योपैथ को सिर्फ और सिर्फ पैथोलॉजी पे ही पूरी तरीके से डिपेंड नहीं होना जा, होना जाना चाहिए। होम्योपैथ को ये चीज रखनी चाहिए कि है ना, और जो पैथोलॉजी को हम लोग है ना पता करते हैं ना, वो कैसे पता करते हैं, डायग्नोस करते हैं पैथोलॉजिकल कंडीशन को, हम लोग पता करते हैं उसकी, अम, with the help of common symptoms of the disease. यानी कि हम लोग केस टेकिंग करते हैं, हम लोग जो कॉमन सिम्टम्स देखते हैं उनको एनालाइज करते हैं, then फिर उसके अकॉर्डिंग हम लोग है ना कहीं ना कहीं है ना, अ, पता करते हैं कि हाँ इस पर्सन के अंदर क्या पैथोलॉजी चल रही है। जैसे कि मैंने आपको अपने केस टेकिंग के वीडियो में बताया था कि केस टेकिंग का मतलब ही यही होता है कि जो सामने वाला पेशेंट है ना वो किस तरीके से अलग है दूसरे इंसान से एंड उसमें क्या पैथोलॉजी चल रही है, ये जानना मतलब होता है केस टेकिंग का। ओके, then आगे है इसमें कि, अ, सिंपल सी चीज़ वही है कि हाँ जो हम लोग है ना पैथोलॉजिकल कंडीशन को कैसे जानेंगे वो हम लोग जानेंगे कॉमन सिम्टम्स के बेसिस पे, है ना, और अनकॉमन और peculiar symptom, peculiar rare symptoms के बेसिस पे हम लोग जानेंगे कि जो सामने वाला पेशेंट है उसके अंदर क्या पैथोलॉजी चल रही है। ओके, then इसमें और इसी के अकॉर्डिंग हम लोग है ना पेशेंट को इंडिविजुअलाइज करेंगे। Then आगे इसमें है कि, अ, homeopath believes that the cause of disease, ठीक है, वही है कि होम्योपैथ ये मानते हैं कि जो कॉज ऑफ डिजीज है वो, अ, डिरेंजमेंट ऑफ वाइटल फोर्स होता है, है ना, डिरेंजमेंट ऑफ वाइटल फोर्स होता है and this cause into different state of the disease according to, हाँ, और जो है और डिजीज जो होती है अकॉर्डिंग टू होम्योपैथी है ना वो होती है डिरेंजमेंट ऑफ वाइटल फोर्स की वजह से, और ये जो होता है अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूशन में अलग-अलग तरीके से वर्क करती है और अलग-अलग तरीके से, अ, सिम्टम्स प्रोड्यूस करती है, ये सब चीजें हैं। तो ये था पूरा नॉलेज ऑफ डिजीज के बारे में कि डिजीज क्या होती है, कैसे मैनिफेस्ट करती है, एसेट्रा एसेट्रा। ओके, then जो दूसरी नॉलेज की बात हमने की थी, अ, जो है वो थी, अ, knowledge of medicinal powers. Knowledge of medicinal powers में क्या है, इसमें, अ, बताया गया है कि मेडिसिन वो ओनली मेडिसिन जो होते हैं ना वो इकलौता वेपन होते हैं जो फिजिशियन के हाथ में होते हैं, जो कि जिसकी मदद से वो डिजीज से लड़ता है, ठीक है। तो अगर उसको जो है, अ, जो है एक फिजिशियन को और नॉलेज ऑफ मेडिसिन जो होना मैंडेटरी है, उसको मेडिसिन की नॉलेज होनी ही होनी चाहिए, क्योंकि भाई जब तक है ना मेडिसिन की नॉलेज नहीं होगी तब तक वो फिर कहाँ से ये ना क्योर करेगा, ठीक है।
आगे इसमें है कि before developing homeopathy, before discovering homeopathy, जब homeopathy डिस्कवर भी नहीं हुई थी तो हैनीमैन ने जो थे, मास्टर हैनीमैन थे, उन्होंने अपने एक फ्रेंड को एक लेटर लिखा था और उसमें कहा था कि I have been putting drugs to which I know little into the bodies of which I know less, so I can but renounce the practice of medicine that I may no longer incur the risk of doing injury. उन्होंने, उनका कहने का मतलब ये था कि मैं उन पेशेंट्स के अंदर जिनको मैं ढंग से उतना जानता भी नहीं हूं, ऐसी मेडिसिन है ना उनको दे रहा हूं जिन मेडिसिन के बारे में वो उतना ज्यादा जानता नहीं हूं, ठीक है। तो फिर सिंपल सी चीज ये है कि मैं एक तरीके से उनको रिस्क कर रहा हूं, है ना, इंजरीज के प्रति। ओके भाई, जब मैं, मुझे मेडिसिन की नॉलेज है नहीं और मैं बस दिए जा रहा हूँ, दिए जा रहा हूँ पेशेंट्स को, वो भी ऐसे पेशेंट्स को जिनके बारे में मुझे खुद को ज़्यादा मालूम नहीं है, तो फिर क्या होगा भाई, कल को मान लो उसको कोई चीज़ नुकसान करती है या उसको कोई इंजरी हो जाती है, उससे नुकसान होता है उसका, तो फिर भाई कौन जिम्मेदार होगा इस चीज़ का, ठीक है। तो उन्होंने इस चीज़ को कहा था। और आगे है कि सेकंड पैराग्राफ में टू अवॉइड this, इसी को अवॉइड करने के लिए Hahnemann stressed to prove the homeopathic, ठीक है, इसी को अवॉइड करने के लिए, इसी को लेके हैनीमैन ने कहा था अपनी आगे के लिए कि हमें सिर्फ और सिर्फ है ना before employing them to patient, हाँ, तो इसी को लेके हैनीमैन ने कहा था कि हमें जितनी भी मेडिसिन हैं, है ना, होम्योपैथिक मेडिसिन हैं, उनको सबसे पहले हेल्दी ह्यूमन में है ना दे के है ना प्रूव करना चाहिए, उनको है ना अच्छे से हेल्दी ह्यूमन में दे के है ना प्रूव करना चाहिए, उनको अच्छे से एग्जामिन करना चाहिए, समझना चाहिए कि क्या इफेक्ट आ रहे हैं क्या नहीं आ रहे। Then he कहीं हमें जो है, जब हमें पूरा पता चल जाए उसकी प्रूविंग से कि हाँ ये बिल्कुल सेफ एंड सिक्योर है, तभी कहीं जाके हमें उनको वो मेडिसिन जो है पेशेंट्स को देनी चाहिए, ठीक है। Then आगे क्या है कि the disease producing capacity of the medicine is, हाँ आगे इन्होंने बताया है कि जो डिजीज, जो मेडिसिन की डिजीज प्रोड्यूसिंग कैपेसिटी होती है वही मेडिसिन की डिजीज क्यूरिंग कैपेसिटी होती है, यानी कि वही होता है ना सिम्टम सिमिलैरिटी कि भाई अगर मेडिसिन है ना सिम्टम्स मतलब है ना सेम प्रोड्यूस करेगा है ना, तो उतनी जितना सेम सिम्टम्स प्रोड्यूस करेगा डिजीज से उतनी ही जल्दी है ना और उतनी ही अच्छी से तरीके से वो डिजीज को क्योर करेगा। ओके, और उन्होंने आगे बोला है कि दैट ये जो नॉलेज ऑफ मेडिसिन है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट नॉलेज है, ठीक है, जो फिजिशियन को होनी चाहिए। No medicine should be administered to the patient unless its pathological power is well proven on healthy human. कोई भी हमें मेडिसिन ऐसी जो है पेशेंट को नहीं देनी चाहिए जब तक कि हमें वो अच्छी तरीके से प्रूव ना हो, हमें उस मेडिसिन के बारे में अच्छी नॉलेज ना हो, ठीक है, तब तक हमें कोई भी मेडिसिन जो है एक पेशेंट को नहीं देनी चाहिए। इसी वजह से कहा गया है कि बिना ड्रग प्रूविंग के कोई भी मेडिसिन हमें पेशेंट को नहीं देनी चाहिए। ओके, then फिर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है knowledge of application of drug knowledge to disease knowledge. इसमें यही बताया गया कि जो ड्रग नॉलेज को हम लोग है ना डिजीज नॉलेज में है ना कैसे है ना अप्लाई करेंगे। ओके, तो इस पैरा में दिया हुआ है कि application of medicine to the patient in, okay, हमें जो है मेडिसिन तो नॉलेज ऑफ मेडिसिन तो हमें है, ठीक है, कि मेडिसिन की नॉलेज है। अब हम इसको कैसे अप्लाई करेंगे डिजीज की नॉलेज में ताकि जो है वो डिजीज क्योर हो सके, ये जरूरी है। ये नॉलेज जो आना वो जरूरी है, तभी हम हाईएस्ट आइडियल क्योर अचीव कर सकते हैं, ठीक है। तो अब इसमें आगे है कि देयर आर सेवरल मेथड, मतलब बहुत सारे मेथड थे जो हमारे पाइनियर्स ने है ना मतलब हमें बताए थे for the application of medicine, ठीक है। एप्लीकेशन ऑफ मेडिसिन के हमारे पाइनियर्स ने बहुत सारे मेथड है ना बताए थे, है ना, जिसमें से एक ऑपोजिट लॉ यानी कि एंटीपैथी भी था और जो लॉ ऑफ सिमिलिया homeopathy, ये दो इंपॉर्टेंट वन है, ठीक है। तो यानी कि हमारे पाइनियर्स ने एप्लीकेशन ऑफ मेडिसिन के कई सारे तरीके बताए थे, जिसमें से दो इंपॉर्टेंट तरीके बताए थे। एक था एलोपैथी, ठीक है, जो कि था ऑपोजिट लॉ पे बेस्ड था, sorry antipathy, antipathy, forget, apologise for my mistake. पहला था एंटीपैथी एंड दूसरा था होम्योपैथी। तो हमारे पाइनियर्स ने दो मेन तरीके बताए थे सबसे ज्यादा, एक था एंटीपैथी जो कि ऑपोजिट लॉ पे काम करता था और एक था होम्योपैथी जो कि है ना लॉ ऑफ सिमिलिया पे काम करता था। ओके, ये दोनों इंपॉर्टेंट थे है ना for the application of medicine, ठीक है। और एक्सपीरियंस हमें बताता है कि जो लॉ ऑफ सिमिलिया जो है, यानी कि जो हमारा होम्योपैथी का लॉ है, वो ओनली क्यूरेटिव लॉ है, यानी कि वो इकलौता लॉ है जो सही मायने में क्योर की डेफिनेशन को पूरा करता है, सही मायने में क्योर करता है, जो हम होम्योपैथी में क्योर की डेफिनेशन पढ़ते हैं। ओके, then इसमें आगे पैरा में दिया हुआ है कि हैनीमैन स्टेट्स that to, Hahnemann ने कहा था कि अगर हम लोग हाईएस्ट आइडियल क्योर को अचीव करना चाहते हैं तो selection of remedy, selection of proper potency as well as the proper repetition of the remedy is very important, ठीक है। तो हैनीमैन ने इसमें कहा है कि अगर हम लोग है ना आइडियल क्योर को अचीव करना चाहते हैं तो हमें सबसे पहली चीज तो हमारा रेमेडी सिलेक्शन अच्छा होना चाहिए। दूसरी चीज किस पोटेंसी में हमें देनी है, सिलेक्शन ऑफ प्रॉपर पोटेंसी, कौन सी पोटेंसी में हमें देनी है वो हमारा अच्छा होना चाहिए। देन तीसरा कि उसका रिपीटेशन हमें कैसे कैसे करना है ना, वो चीज हमारी अच्छी होनी चाहिए, ठीक है। ये तीनों चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आगे इसमें है कि application of drug knowledge for disease knowledge is a matter of medicine of experience, ठीक है। यानी कि जो ड्रग नॉलेज को अगर जो हम डिजीज नॉलेज में है ना मतलब है ना कैसे अप्लाई करेंगे, वो एक एक्सपीरियंस के is a matter of experience, ठीक है। मतलब यानी कि वो हमें कैसे आता है, वो हमें एक्सपीरियंस से आता है, और जितना मतलब हम उसमें पढ़ते तो हैं ही हैं, और उसमें साथ में जैसे जैसे हम एक्सपीरियंस करते हैं अपना, तो हमारी ये चीज़ें और बेहतर होती जाती हैं। सिंपल सी चीज़ है ना, आप जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे आपको और अच्छे से पता लगता जाएगा कि हाँ ये बीमारी है तो मुझे ये दवाई देनी चाहिए, इतनी पोटेंसी में देनी चाहिए, और जो है ना इतनी बार रिपीट करनी चाहिए, इस तरीके का, ठीक है। ओके, तो आगे इसमें है, ये तो इसमें हो गया। नेक्स्ट है knowledge of choice of remedy, ठीक है। यानी कि जो फिजिशियन को knowledge of choice of remedy भी होनी चाहिए कि है ना उसको जो है ना रेमेडी जो है ना किस तरीके से है ना चूज करनी है, कौन सी रेमेडी चूज करनी है, उसके भी है ना उसको पूरी तरीके से नॉलेज होनी चाहिए। ओके, तो knowledge of choice of remedy में क्या है, देखो और इसमें आगे दे रखा है कि लॉ ऑफ सिंगल रेमेडी देखो जो था वो फंडामेंटल लॉ ऑफ homeopathy था, यानी कि होम्योपैथी इस चीज में अभी तक मानता आया था कि जो भाई सिंगल रेमेडी हमें देनी है, ठीक है। तो ये क्या है, knowledge law of single remedy ये एक फंडामेंटल लॉ था, ठीक है। तो अगर हम लोग है ना किसी भी रेमेडी को सिलेक्ट करते हैं तो फिर वो एक सबसे ज्यादा डिफिकल्ट पार्ट होता है प्रैक्टिस का, ठीक है। होम्योपैथिक प्रैक्टिस का सबसे ज्यादा डिफिकल्ट पार्ट होता है कि जब हम लोग है ना मेडिसिन को जो है वहां पे सिलेक्ट करते हैं। ओके, आगे इसमें दे रखा है कि ड्यूरिंग केस टेकिंग, देखो जब फिजिशियन जो है केस टेकिंग करता है तो बहुत सारे जो है ना पेश, बहुत सारे सिम्टम्स जो होते हैं वो सिमिलर मिलते हैं। मतलब मान लीजिए पेशेंट की आपने है ना केस टेकिंग की, ठीक है, तो आपको पेशेंट के सिम्टम है ना और कई सारे मतलब है ना कुछ कॉमन सिम्टम्स होते हैं जो कि हमें बहुत सारी बहुत सारी मेडिसिन में सेम मिलते हैं, मतलब इस मेडिसिन में भी सेम है, इस मेडिसिन में भी सेम है, इस मेडिसिन में भी सेम है, कई सारियों में सेम है। तो फिर उसमें से हम लोग है ना कैसे डिफ्रेंशिएट करके हम लोग एक सही रेमेडी पे पहुंचे, वो चीज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है, वो आनी चाहिए, ठीक है। But only the most similar and single remedy has to be administered at a time, यानी कि हमें सिर्फ और सिर्फ मोस्ट सिमिलर, एक बार सिमिलर में तो यह था कि भाई इसमें भी वही चीज है, इसमें भी वही चीज है, इसमें भी वही चीज है, लेकिन इसमें से मोस्ट सिमिलर किसमें है वो चीज है ना, और जो है मोस्ट सिमिलर, और हमें सिंगल रेमेडी देनी है। पहली चीज तो हमें मोस्ट सिमिलर ढूंढनी है, दूसरी चीज हमें सिंगल रेमेडी देनी है ना, ओके, एक टाइम पे एक ही दवाई। Okay, Hahnemann advise in aphorism number 153, ठीक है, हैनीमैन ने एफोरिज्म नंबर 153 में ये चीज बताई है कि जब भी हम लोग होम्योपैथिक रेमेडी चूज करते हैं तो वहां पे हम लोगों को किन चीजों पे गौर करना चाहिए। मोस्ट स्ट्राइकिंग, सबसे ज्यादा स्ट्राइक कर रहे हो, है ना, सिंगुलर, ठीक है, यानी कि जो बार बार रिपीट ना हो रहे हो, uncommon and peculiar characteristic sign and symptom, uncommon and peculiar sign and symptoms of the case of the disease are chiefly and most solely to be kept in view, यानी कि जो मोस्ट स्ट्राइकिंग सिम्टम हो, सिंगुलर सिम्टम हो, अनकॉमन और पेक्यूलियर सिम्टम हो, साइन एंड सिम्टम्स जो होते हैं ना, वो हमें है ना मतलब बिल्कुल चीफली मतलब है ना रखने चाहिए अपने दिमाग में, उनके बेसिस पे हमें है ना रेमेडी है ना सिलेक्ट करनी चाहिए, ठीक है। ये है ना मैंने बताया था एफोरिज्म नंबर 153 में। So this process of considering, तो ये जो पूरा प्रोसेस है जिसमें हम लोग है ना पेक्यूलियर और अनकॉमन सिम्टम्स को देखते हुए आ, देखते हैं, एंड इसी के बेसिस पे हम लोग जो है ना सिंगल रेमेडी है ना सिलेक्ट करते हैं जो कि पेशेंट को पूरी तरीके से क्योर करता है, ठीक है। तो जो रेमेडी सिलेक्शन का जो पूरा प्रोसेस है वो इसमें बताया हुआ है। ओके, Then फिर लास्ट में इसमें है लाइन कि uh, जो हेंस the skilful prescription, ठीक है, तो जो स्किलफुल प्रिस्क्रिप्शन है, जो एक अच्छा प्रिस्क्रिप्शन है, वो डिपेंड करता है कि intelligent application of knowledge of materia medica and the knowledge of Organon. यानी कि अगर आप एक अच्छा प्रिस्क्रिप्शन बनाना चाहते हैं तो उसमें क्या करना चाहिए आपको, जो नॉलेज ऑफ मटेरिया मेडिका है उसकी नॉलेज को और नॉलेज ऑफ ऑर्गेनन है उसकी नॉलेज को साथ में लेके चलना चाहिए, then आप एक अच्छा प्रिस्क्रिप्शन बना सकते हैं। ओके, then इसमें है कि, अ, knowledge of pharmacy, knowledge of pharmacy होनी चाहिए। नॉलेज ऑफ फार्मेसी में ये चीज़ है, उसको ट्राइचुरेशन, साकशन, पोटेंटाइजेशन, इन सब की है ना चीज़ों की है ना नॉलेज होनी चाहिए कि मेडिसिन में जो मेडिसिनल पावर्स होती हैं, किसी भी ड्रग में जो मेडिसिनल पावर्स होती हैं उसको अराउज कैसे करते हैं, एटसेट्रा एटसेट्रा। ओके, सो इसमें यही दे रखा है, अ, knowledge of pharmacy, uh, knowledge of pharmacy में कि, अ, मान लीजिए after the intelligent selection of remedy, कि भाई हमने रेमेडी भी है ना अच्छी तरीके से ना सिलेक्ट कर ली, लेकिन अगर जो एडमिनिस्टर्ड रेमेडी है वो जेन्युइन नहीं है तो जो पूरा का पूरा जो हमने, अ, केस टेकिंग और ऑल का पूरा का पूरा रेमेडी सिलेक्शन का जो पूरा प्रोसेस हमने किया था वो सब का सब जो है, अ, बेकार है। ठीक है, क्यों? क्योंकि जो रेमेडी मतलब जो हमारी, अ, मेडिसिन है ना वो जेन्युइन नहीं है क्योंकि, ठीक है, तो इसमें आगे दे रखा है कि इस वजह से knowledge of exact and careful preparation of the medicine becomes compulsory, यानी कि एक जो, अ, फिजिशियन है उसको नॉलेज होनी चाहिए इसकी कि भाई कैसे बनती हैं मेडिसिन, कैसे बनाई जाती है। मान लो कभी कोई ऐसी स्टेज में है कि आपके पास पहले से प्रिपेयर्ड मेडिसिन नहीं है, कोई सिलेक्टेड मेडिसिन नहीं है, तो आपको ये चीज़ है कि खुद से ही बना के देनी पड़ रही है, ठीक है, तो आपको जो है उस चीज़ के बारे में नॉलेज होनी चाहिए कि आप उसको कैसे प्रिपेयर करेंगे। ओके, तो इसमें पूरा वही है कि, अम, इन होम्योपैथी में जो है मेडिसिन जो होती हैं वो डायनामाइज्ड मैनर में है ना, और have to be, जो होम्योपैथी है उसमें जो मेडिसिन होती है उसका डायनामाइजेशन किया जाता है अकॉर्डिंग टू प्रिस्क्राइब्ड मैनर जो बताया गया, ठीक है। Dry medicinal, dry medicinal substance होता है उसको डायनामाइज किया जाता है बाय ट्राइचुरेशन, और जो लिक्विड मेडिसिनल सब्सटेंस होता है उसको डायनामाइज किया जाता है by the process of succussion. Aqueous medicine जो होती है वो डिस्पेंस की जाती है in the form of globules, in dispense की जाती हैं इन ग्लोब्यूल्स, ठीक है। तो जो dispensing medicine in the proper vehicle, हाँ इसमें आगे ये पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट है कि हम लोग ना मेडिसिन को किस तरीके से डिस्पेंस कर रहे हैं ना, वो भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योर के लिए कि हम लोग है ना किस व्हीकल में, ठीक है, हम लोग उसको शुगर ऑफ मिल्क में दे रहे हैं, हम लोग है ना उसको ग्लोब्यूल्स में दे रहे हैं, हम लोग उसको टंग दे रहे हैं, हम मेडिसिन को किस फॉर्म में है ना, मतलब किस तरीके से ना डिस्पेंस कर रहे हैं ना, है ना, किस व्हीकल के साथ डिस्पेंस कर रहे हैं, वो भी बहुत ज्यादा जरूरी होता है, ठीक है, फॉर क्योर।
आगे है उन्हें जेन, देखो सिर्फ और सिर्फ एक जेन्युइन मेडिसिन जो होती है वही है ना क्योर कर सकती है, ओके, इन सच कंडीशन। और इसी वजह से है ना कि जो एक फिजिशियन होता है उसको ये चीज़ पता होनी चाहिए कि किस तरीके से कलेक्ट करना है मेडिसिन को, प्रिपेयर करना है, स्टोर करना है, डिस्पेंस करना है, okay. He must have the knowledge of identify, उसको मेडिकल प्लांट्स होते हैं, मेडिसिनल प्लांट्स, उसको आइडेंटिफाई करना आना चाहिए, उसका कलेक्शन कैसे करते हैं वो आना चाहिए, उसको प्रिस-, उसका प्रिजर्वेशन कैसे करते हैं वो आना चाहिए, उसको कंपाउंडिंग कैसे करते हैं उसकी वो सब आना चाहिए, ठीक है। In case the prescribed remedy is not readily subs, ठीक है, ये क्यों आना चाहिए? बाई चांस मान लीजिए आपका जो फार्मासिस्ट है उसने आपको मेडिसिन लेना सप्लाई नहीं की, तो पेशेंट तो आपके पास आ रहे हैं, तो फिर आप क्या करेंगे, आप पेशेंट को ऐसे ही भगाते रहेंगे? नहीं, आपको ये चीज़, आप वो मेडिसिन फिर खुद प्रिपेयर करेंगे, ओके। तो इस चीज़ की वजह से आपको ये सारी चीज़ें नॉलेज आनी चाहिए, नॉलेज ऑफ फार्मेसी होनी चाहिए, ठीक है, ताकि जो है ना, अ, आप वो मेडिसिन है ना सही से खुद से भी है ना प्रिपेयर कर सके अगर जरूरत पड़े तो, और डिस्पेंस कर सके, ओके। तो ये था knowledge of pharmacy. I hope कि आपको ये सब समझ में आ रहा होगा। Then फिर हम लोग यहाँ देखते हैं, um, knowledge of proper dose and knowledge of proper dose and potency, okay. So knowledge of proper dose and potency में क्या है, और देखिए knowledge of proper dose and potency यानी कि कितना डोज देना है और किस पोटेंसी में देना है, इसकी नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है। इसमें आगे है, अ, the dose, सबसे पहली चीज तो हमें ये है ना जानना चाहिए कि the Oxford and IBH dictionary, मतलब है ना दूसरी पैथीज के अकॉर्डिंग है ना जो है दूसरी डिक्शनरीज के अकॉर्डिंग जो है डोज का मतलब क्या था। पहली चीज तो हम लोग देख लेते हैं कि दूसरी पैथीज वगैरह और ऑक्सफोर्ड दूसरी डिक्शनरीज के अकॉर्डिंग डोज का मतलब क्या था। डोज की डेफिनेशन उनके अकॉर्डिंग होती है, the dose is the amount of medicine required to cure the patient. मतलब डोज का मतलब ये होता है कि कितना अमाउंट ऑफ मेडिसिन है जिससे जो है, आ, पेशेंट जो होता है वो क्योर हो जाता है, ओके। मान लीजिए कि ये है, ठीक है, हमने ये कहा कि, अम, मान लीजिए मुझे फीवर, फीवर है तो मेरे लिए एक इतनी डोज, एक टैबलेट है ना, एक टैबलेट काफी है, है ना, मेरे फीवर को खत्म करने के लिए। तो ये हो गई उनके अकॉर्डिंग डोज की डेफिनेशन, ठीक है। ये एक सिंपल सी टैबलेट है, यहाँ आप एक टैबलेट खाइए एंड जो है आप बिल्कुल क्योर हो जाएँगे, ठीक है। ये तो है आईबीएच के अकॉर्डिंग और ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी के अकॉर्डिंग और डोज का दूसरी पैथीज के according. But in homeopathy, but in homeopathy the medicine are dynamised, ठीक है। होम्योपैथी में क्या होता है कि मेडिसिन जो होती है वो डायनामाइज होती है। इस वजह से क्या होता है कि यहाँ पे होम्योपैथी में जो क्वांटिटी होती है ना वो इतना मैटर नहीं करती। होम्योपैथी में मेडिसिन जो होती है ना उनकी क्वालिटी ज्यादा मैटर करती है कि जितनी अच्छी क्वालिटी होगी उतना अच्छे से जो है वो क्योर करेगी, ओके। जैसे कि, अ, मैं थोड़ा सा बताता हूँ, अ, जैसे कि ये देखो आगे पहले मैं थोड़ा सा और बता दूं, the administration of minimum dose is mandatory in homeopathy, यानी कि अगर आप मिनिमम डोज देते हैं तो वो सबसे ज्यादा, देखो फंडामेंटल लॉज में ही है कि भाई आपको मिनिमम डोज देनी है और वो मिनिमम डोज देना मैंडेटरी है।
ओके, और अगर हम मिनिमम डोज देते हैं तभी जो है क्यूरेटिव रिएक्शन आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, in the vital force. Okay, अब मैं थोड़ा सा उसके बारे में बता रहा था डोज के बारे में, homeopathy का क्या रहता है। आपकी मान लीजिए homeopathy में, अ, ये है, मान लीजिए कि आपकी, अ, ये एलम पोटेंसी में दी या फिर जो है ना, अ, ग्लोब्यूल्स में जो है आपको कोई मेडिसिन दी है, मेरे पास ग्लोब्यूल्स पड़े हुए होंगे कहीं पे, हम्म, याद नहीं आ रहा मुझे। ओके चलो छोड़िए, मान लीजिए कि आपको जो है कोई भी मेडिसिन जो होती है मान लीजिए ग्लोब्यूल्स के अंदर दी, ठीक है। तो मेन अब क्या है कि, अ, जैसे कि हमने पढ़ा था प्रॉपर डोज एंड जो homeopathy है ना उसमें डोज का मतलब क्या होता है। homeopathy में डोज का मतलब ये होता है कि कितना अमाउंट, ठीक है, पहली चीज तो होता है कि भाई कितना अमाउंट लेना है, ठीक है, फिर उसके बाद क्या होता है कि किस व्हीकल में लेना है, कितना अमाउंट लेना है, किस व्हीकल में लेना है, आपका व्हीकल भी सही होना चाहिए, फिर उसके बाद कितनी पोटेंसी में लेना है, है ना, ये चीज भी है ना आपको नॉलेज होनी चाहिए, तब जाके कहीं वो डोज बनता है। तो homeopathy में जो डोज का मतलब है वो ये है कि जो है किस व्हीकल में दे रहे हैं, कितनी पोटेंसी में दे रहे हैं, है ना, किस व्हीकल में दे रहे हैं, कितनी पोटेंसी में दे रहे हैं, कितना अमाउंट दे रहे हैं, ये, ये सब चीजें कंबाइंड मिला के बनता है डोज, ठीक है, अकॉर्डिंग टू homeopathy. और homeopathy में क्या होता है कि मेडिसिन की क्वालिटी ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है एज कंपेयर टू क्वांटिटी। इसी वजह से क्या होता है ना, हम लोग कम मेडिसिन भी देते हैं ना, उसमें भी जो है ना टंग डोज भी देते हैं तो भी जो है पेशेंट ठीक हो जाता है। क्यों? क्योंकि उसकी जो क्वालिटी होती है मेडिसिन की ना वो इतनी बेहतरीन होती है कि हमें बहुत बड़ी बड़ी अमाउंट में है ना दवाइयां देने की भी जरूरत नहीं पड़ती। ओके, then इसमें आगे है पेज नंबर 92 पे, knowledge of dose can be acquired by studying the posology. और नॉलेज ऑफ डोज हमें कैसे आएगी? नॉलेज ऑफ डोज हमें तब आएगी जब हम लोग है ना पोसोलॉजी को पढ़ेंगे। और पोसोलॉजी हम लोग कहाँ पढ़ेंगे? पोसोलॉजी हम लोग पढ़ेंगे, अ, फार्मेसी में। ओके, ओके, आफ्टर चूजिंग, ठीक है, इसमें आगे है कि after choosing the exact remedy it is important, ठीक है, मतलब हमने बिल्कुल एग्जैक्ट रेमेडी आना चूज कर ली। अब ये चीज हमारे लिए जरूरी हो जाती है कि हम लोग पेशेंट को राइट डोज दें। भले ही तुमने मेडिसिन है ना प्रॉपर सेलेक्ट कर ली, लेकिन अब सही डोज में देना वो ज्यादा जरूरी है, ठीक है, है ना, और राइट डोज है ना, to avoid the unwanted aggravation and suffering to the patient. भाई क्योंकि अगर हम लोग है ना एक सही डोज नहीं देंगे तो भाई पेशेंट के अंदर अनवांटेड एग्रेवेशन वगैरह भी आ जाएंगे। भाई मान लो हमने ज्यादा डोज दे दी, भाई पेशेंट में तो एग्रेवेशन हो गया सॉलिड वाला। ओके, then क्या है, the selection of dose under, uh, some parameters, ठीक है, the selection of dose is done under some parameters, यानी कि जो सिलेक्शन ऑफ डोज होती है वो कुछ दिए गए पैरामीटर्स के अकॉर्डिंग होती है, ठीक है। स्टुअर्ट क्लोज ने रिकमेंड किया है कि exact dose can be selected on the basis of, ठीक है, अब हम लोग देखेंगे कि स्टुअर्ट क्लोज ने क्या बताया है एग्जैक्ट डोज के बारे में, ठीक है। तो एग्जैक्ट डोज हम लोग कैसे है ना मतलब है ना सिलेक्ट करेंगे, ऑन the basis of करेंगे nature of the disease, disease का नेचर क्या है उसके अकॉर्डिंग हम लोग अपनी है ना डोज जो है आगे पीछे कर सकते हैं। ड्यूरेशन ऑफ द डिजीज क्या है, मतलब डिजीज कितनी लंबी है, कितनी पहले की है, कितनी बाद की है, उसके अकॉर्डिंग भी हमारी डोज चेंज होती है।
उसके अकॉर्डिंग भी हम लोग है ना डोज डिसाइड करेंगे। Then susceptibility of the patient, patient की ससेप्टेबिलिटी क्या है उसके अकॉर्डिंग भी हम लोग अपनी जो है डोज को डिसाइड करेंगे कि डोज हमें उसको कम देनी है, ज्यादा देनी है, कैसे क्या रहना है, ठीक है। सिलेक्शन ऑफ डोज आगे है, इसमें selection of dose also depend on the nature of the medicinal substance, कि मेडिसिनल सब्सटेंस का जो है नेचर कैसा है, है ना, उसके बेसिस पे भी हम लोग है ना डोज को जो है भाई, अ, देखेंगे कि भाई हमें कितनी डोज देनी है, कैसे देनी है, ठीक है। मान लीजिए आर्सेनिक हमने वन एक्स में दी थी भाई पेशेंट तो है ना, तो हम लोगों को जो है ना वहां पे कि हाँ ताकि एग्रीवेशन ना हो जाए अगर हम लोग ज्यादा डोज में दे दें तो मेडि-, भाई मेडिसिनल सब्सटेंस की जो, अम, पावर है मेडि-, है ना, उसके बेसिस पे भी जो हम लोग है ना, अ, उसको कम ज्यादा करते हैं। ओके, then क्या है, um, hence selecting the dose, uh, hence in selecting the dose the knowledge of the disease, nature of the patient and the nature of the medicine has to go hand. मतलब अगर हम लोग, uh, डोज को सिलेक्ट करें तो उसमें knowledge of disease, knowledge of the nature of patient, है ना, knowledge of the nature of medicine, ये सब चीजें हमें साथ में लेके चलनी चाहिए। ओके, then आया है, uh, knowledge of repetition of dose. अगला है knowledge of repetition of dose में ये है कि, uh, हमें जो मेडिसिन है वो कब कब रिपीट, कब कब देनी है, कब कब रिपीट करनी है, ये सारी चीजों की भी होनी चाहिए, ठीक है। तो इसमें दिया गया है कि how and when to, कब हमें देनी है, वही एटसेट्रा एटसेट्रा, ठीक है। जो जो रिपीटेशन ऑफ डोज होता है वो किन किन चीजों पे डिपेंड करता है। रिपीटेशन ऑफ डोज डिपेंड करता है कि नेचर ऑफ द डिजीज, कि डिजीज का नेचर कैसा है उस पर भी है ना डिपेंड करता है। एक्यूट है, क्रॉनिक है, उसके बेसिस पे भी है ना रिपीटेशन की हम लोग कितनी बार रिपीट करेंगे। Then दूसरा क्या है कि nature of the medicine, medicine का नेचर क्या है, वो डीप एक्टिंग है, लॉन्ग एक्टिंग है। डीप एक्टिंग है तो भाई हम लोग थोड़े टाइम बाद रिपीट करेंगे, मतलब है ना, सॉरी, सॉरी, शॉर्ट एक्टिंग है, लॉन्ग एक्टिंग है, शॉर्ट एक्टिंग है तो हम लोग जल्दी जल्दी रिपीट करेंगे, लॉन्ग एक्टिंग है तो हम लोग ना बाद बाद में रिपीट करेंगे टाइम गैप से, ठीक है। Then तीसरा क्या है, the reaction of the patient to the remedy, patient किस तरीके से ना मेडिसिन के प्रति रिएक्ट कर रहा है उसके बेसिस पे भी हम लोग जो रिपीटिशन है उसको हम लोग है ना और देखेंगे कि रिपीट हमें जल्दी करना है, बाद में करना है, किस तरीके से करना है। ओके, और एग्जाम्पल के तौर पे इसमें दिया गया है कि in acute disease, acute disease है तो उसमें जो हमें फ्रीक्वेंट इंटरवल पे है ना रिपीट करना होता है, क्रॉनिक डिजीज में हम लोग है ना फ्रीक्वेंटली रिपीट नहीं करते, ठीक है। तो based on the careful observation है ना, आ, हाँ मतलब वही है कि पेशेंट क्या रिएक्शन दे रहा है उसके बेसिस पे भी हम लोगों को फिर, अ, जो अपना रिपीटेशन है वो भी देखना चाहिए, ठीक है। Then second point में क्या है, इसमें शॉर्ट एक्टिंग मेडिसिन जो होते हैं वो फ्रीक्वेंट इंटरवल में रिपीट की जाती है, डीप एक्टिंग मेडिसिन जो होती है वो इतनी जल्दी जल्दी रिपीट नहीं की जाती। थर्ड पॉइंट में क्या है कि जैसे ही पेशेंट, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मार्क कीजिएगा, कि जैसे ही पेशेंट शो करने लगता है signs of improvement, any further repetition of the remedy has to be stopped और ग्रेजुअली रिड्यूस। मतलब जैसे ही हमें पेशेंट के अंदर साइन ऑफ इंप्रूवमेंट देखने को मिलने लग जाते हैं तो हमें फर्दर रिपीटेशन ऑफ रेमेडी जो होता है ना उसको जो है स्टॉप कर देना चाहिए, या फिर क्या करना चाहिए कि जो है ना रिपीटिशन को धीमे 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 कम कर देना चाहिए, ठीक है। ये बहुत अच्छा पॉइंट है, इसको अच्छे से याद रखिएगा, ओके। और ये सब चीज़ें डोजेस वगैरह का ये सब का सब आप फार्मेसी में पढ़ेंगे, पोसोलॉजी में। Then है knowledge of obstacle of cure. Knowledge of obstacle of cure में क्या है कि, अम, ये बताया गया है कि जो, अ, डिजीज को क्योर करने के दौरान जो बीच में आपके ऑब्स्टिकल्स आएंगे, आपको उसको कैसे रुकावटें आएंगी, है ना, तो उनको आपको कैसे दूर करना है, ठीक है। तो अब इसमें क्या है कि देखो, अ, हेल्थ एक कंडीशन होती है जिसमें जो है ना बॉडी अपनी हार्मोनी, हार्मोनी मेंटेन करती रहती है। हेल्दी इंडिविजुअल जो होता है वो अपने आप को है ना मतलब है ना, अ, एडजस्ट कर सकता है एटमॉस्फेयर के अकॉर्डिंग और बाकी चीज़ों के अकॉर्डिंग, लेकिन एक लिमिट तक, उसकी भी एक लिमिट है, उसकी लिमिट के पार जाके वो अपने आप को एडजस्ट नहीं कर सकता। और जो होता है वो अपनी डिजीज स्टेट में क्या होता है, वो अपनी पावर ऑफ एडजस्टमेंट जो होता है वो खो देता है, ठीक है। तो इंस्पाइट, कभी-कभी होता क्या है, in spite of proper selection, मतलब हमने प्रॉपर रेमेडी है ना सिलेक्ट की है, तब भी क्या होता है कि प्रॉपर रेमेडी सिलेक्ट की है, सही डोज दी है, सब कुछ दिया है, है ना, और लेकिन जो है कुछ ऐसे फैक्टर्स होते हैं कि तब भी जो है ना वो डिजीज क्योर नहीं हो रही है। क्यों नहीं हो रही है? जबकि भाई हमने तो है ना सब कुछ सही किया है, सब कुछ सही दिया, potency, dose, vehicle etcetera etcetera सब सही दिया, तो क्या ऐसा रीजन है? तो वहां पे क्या होता है कि कुछ ऐसा रीजन होता है जिसकी वजह से जो क्योर है ना, क्योर का जो पाथ है वो ऑब्स्ट्रक्ट हो रहा होता है, रुकावट हो रही होती है, ठीक है। तो वो हम लोग है ना जानेंगे और वो हम लोग है ना और दूर करेंगे, ठीक है। तो regulation of diet and regimen along with the remedy will help, मतलब हम लोग की भाई डाइट वाइट को हम लोग थोड़ा सा बोलेंगे कि आप ये खाइए ये मत खाइए, है ना, मान लो हो सकता है डाइट की वजह से हो रही हो, है ना, और रहन सहन की भी चीज़ें हम लोग उसको बताएंगे आप ऐसे रहिए, एक्सरसाइज किया कीजिए, तो इसकी मदद से भी हम लोग जो है वो जो क्योर के बीच में रुकावट आ रही है उनको दूर कर सकते हैं, ओके। एग्जाम्पल इसमें दे रखा है, a patient with habit of smoking, ठीक है, अगर एक मान लो पेशेंट को स्मोकिंग की हैबिट है, ठीक है, तो वो कभी जो है ना उसकी खांसी जो है रुकी नहीं सकती जब तक वो है ना अपनी स्मोकिंग की आदत छोड़ेगा नहीं, ठीक है। तो ये एक ऑब्स्टिकल ऑफ क्योर है कि जो उसकी खांसी के बीच में आ रहा है, तो जब तक वो स्मोकिंग को हटाएगा नहीं वहां से तब तक वो क्योर नहीं होगा। दूसरा, a drunkard can not be, एक जो पीने वाला इंसान है, दारूबाज है, वो कभी अपनी लिवर की दिक्कत है उसको, भाई वो लिवर की दिक्कत है ठीक ही नहीं होंगी, तुम कितनी भी अच्छी मेडिसिन दे लो, जब तक वो दारू पीना नहीं छोड़ेगा। तीसरा क्या है कि, अ, एक पेशेंट है जिसको बार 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 कोल्ड हो जा रहा है ना, थोड़ी सी भी ठंडी हवाओं से, तो तब तक है ना सही नहीं होगा, है ना, जब तक जो है वो अपने आप को सर्दी से बचाव नहीं रखेगा। भाई मुझे मान लो कोल्ड हो जाता बहुत जल्दी जल्दी, है ना, लेकिन मेरा तो यह है कि भाई सुबह मस्त है ना ठंडी में है ना घूमने को निकलो, आराम से बिंदास एंजॉय करो, तो जब तक मैं ये करता रहूंगा मेरा कोल्ड ठीक ही नहीं होगा, तो मुझे घूमना बंद करना चाहिए, मुझे जैकेट पहन के घूमना चाहिए, इस तरीके से।
Then आगे क्या है, knowledge of things that derange health and cause disease and how to remove them from one person. मतलब यानी कि हमें उन चीज़ों की नॉलेज होनी चाहिए जो कि डिजीज को डिरेंज करती हैं और उनको डिजीज को कॉज करती हैं, हेल्थ को डिरेंज करती है, डिजीज को कॉज करती है, और उनको कैसे रिमूव करना है एक पेशेंट की बॉडी से, उसके बारे में नॉलेज होनी चाहिए। तो इसमें बोला है कि फर्दर एफोरिज्म नंबर फोर, अब बात हो रही है यहाँ पे एफोरिज्म नंबर फोर की। ओके, मैं थक गया। <laughs> ओके, एफोरिज्म नंबर फोर में बताया हुआ है कि हैनीमैन ने एक्सप्लेन किया था, Hahnemann explains about the knowledge of prevention of diseases, ठीक है। हैनीमैन ने एक्सप्लेन किया था about knowledge of prevention of disease, कि हम लोग डिजीज से कैसे बच सकते हैं, इसके बारे में हैनीमैन ने एक बुक में बताया था जिसका नाम था अ, जो है अ फ्रेंड ऑफ हेल्थ, ठीक है। उसके बारे में उन्होंने बुक में बताया था अ, जिसका नाम था फ्रेंड ऑफ हेल्थ, ठीक है। A book written by Hahnemann before the discovery of homeopathy. याद रखिए कि ये जो बुक थी वो before the discovery of homeopathy आई थी, है ना। और ये जो बुक थी फ्रेंड ऑफ हेल्थ, ये कंसिडर की जाती है as a book of preventive medicine. याद रखिए ये आपके पीजी में भी क्वेश्चन आ सकता है कि बुक ऑफ प्रिवेंटिव मेडिसिन कब आई थी, वो तो मुझे भी नहीं पता कब आई थी क्योंकि इसमें दे नहीं रखा। उसका नाम क्या था, उसका नाम था फ्रेंड ऑफ हेल्थ, ठीक है, ओके। और ये हैनीमैन ने दी थी बिफोर डिस्कवरी ऑफ होम्योपैथी, ठीक है। तो उसमें इन्होंने बताया कि फिजिशियन का मिशन सिर्फ ये नहीं होना चाहिए कि एक बीमार इंसान को क्योर करना, उसका मिशन ये भी होना चाहिए कि उसको बीमार होने से बचाना, यानी कि उसको पहले से ही है ना बताना कि भाई साहब आप ऐसी चीजें मत खाया कीजिए, आप ऐसे रहन सहन सुधारिए, ये मत स्मोकिंग मत कीजिए, दारूबाजी मत कीजिए, दुनिया भर की चीजें मत कीजिए, है ना, तो इससे आप बीमारी से दूर रहेंगे। तो ये सब भी होता है कि फिजिशियन का काम ये भी होता है कि सिर्फ बीमार इंसान को ठीक करना ही नहीं, बीमार होने ही क्यों दे, ये भी एक फिजिशियन का काम होता है, ठीक है। तो इसी वजह से फिजिशियन सिर्फ एक हीलर नहीं होता, फिजिशियन एक प्रिजर्वर ऑफ हेल्थ होता है। याद रखिएगा फिजिशियन को क्या कहते हैं, एक प्रिजर्वर ऑफ हेल्थ, ओके। और ये सब कैसे कर सकता है, वो हाइजीन वगैरह के बारे में है ना उसको गाइड कर सकता है, और कैसे एक्सरसाइज वगैरह करके वो सब कर सकता है, इस सब के, ठीक है। तो आफ्टर जब अचीविंग एक्सपर्टीज, जो भाई जब उसको इन सब चीजों के बारे में नॉलेज होगी, एक्सपर्टीज होगी, तभी एक फिजिशियन कहलाएगा a true practitioner of healing art. Aphorism number fourth, a true practitioner of healing art, okay. Then, uh, next heading है the deflected current. The deflected current में, uh, जो है ये बताया गया है इस हेडिंग में कि, अ, क्योर के बीच में जो ऑब्स्टिकल्स आते हैं ना वो कई जगहों से आ सकते हैं। वो पेशेंट की साइड से भी आ सकते हैं, फिजिशियन की साइड से भी आ सकते हैं, रेमेडी की साइड से भी आ सकते हैं। तो इन्हीं सब चीजों के बारे में बताया गया है, उन ऑब्स्टिकल्स के बारे में। तो पढ़ते हैं इसको। और इसमें एच ए रॉबर्ट्स के व्यूज दिए गए हैं ऑब्स्टिकल ऑफ क्योर के बारे में, ठीक है। तो इसमें बताया गया है कि, अम, जब एक अच्छी सिलेक्टेड रेमेडी है ना एक्ट नहीं करती, मतलब यानी कि हमने सिलेक्टेड अच्छी रेमेडी सिलेक्ट की लेकिन वो तब भी काम नहीं कर रही है, तो हमें क्या करना चाहिए, हमें उस केस को दोबारा से इन्वेस्टिगेट करना चाहिए, है ना, और ये चीज देखनी चाहिए कि कौन-कौन सी वो ऑब्स्टिकल्स हैं जो उसमें है ना केस के बीच में आ रही हैं, ठीक है। जब हम लोग है ना करेक्ट ऑब्स्टिकल्स को पता कर लेंगे, है ना, तो फिर क्या रहेगा कि जो, अ, डिजीज है उसको हम लोग नियर फ्यूचर में हम लोग आराम से क्योर कर देंगे, जो अभी तक क्योर नहीं हो रही थी क्योंकि उसमें कुछ ऑब्स्टिकल्स आ रहे थे, ठीक है। तो एच ए रॉबर्ट ने एक ऐसे लिखा था जिसका नाम था द डिफ्लेक्टेड करंट, ठीक है, याद रखिएगा एच ए रॉबर्ट ने एक ऐसे लिखा था डिफ्लेक्टेड करंट, है ना। उसमें उन्होंने कुछ हिंट दी थी फिजिशियन के लिए कि वो कैसे पता लगाएगा कि भाई, अ, ऑब्स्टिकल्स जो है वो कहां कहां आ रही हैं, ठीक है। तो the obstacle of cure can be studied under three headings. पहली हेडिंग क्या है, ऑब्स्टिकल पेशेंट की साइड से, फिजिशियन की साइड से और रेमेडी की साइड से, ओके। तो अब हम लोग देखते हैं, um, obstacle of cure from the patient side. मैं पिछले 40 मिनट से बोल रहा हूं, मेरा भी गलत थोड़ा सा ऐसा हो रहा है, लेकिन ठीक है करते हैं। ओके, तो ये है obstacles of cure from the patient side. अब लोग सबसे पहला हेडिंग है कि the obstacles of cure from the patient side, मतलब पेशेंट की साइड से जो है ना कुछ गलतियों की वजह से जो है ना क्योर नहीं हो रहा वो पहला। पहली हेडिंग है pathological condition of the disease, ठीक है, ध्यान से सुनिएगा। अब देखिए, मान लीजिए कोई भी डिजीज है, उसमें जो पैथोलॉजी है इतनी ज्यादा बढ़ चुकी है कि वो जो डिजीज है इनक्यूरेबल कंडीशन में आ गई है कि वो अब क्योर नहीं हो सकती। मान लीजिए कैंसर इतना बढ़ गया है, थर्ड स्टेज पे पहुंच गया है कि अब वो ठीक नहीं हो सकता, तो फिर भाई अब उसमें तो फिर क्योर पॉसिबल नहीं है, है ना। और अगर क्योर करने की कोशिश भी करेंगे मेडिसिन तो कुछ नहीं मिलेगा, हमें फेलियर ही मिलेगा। तो ऐसी कंडीशन में हम लोग क्या ना क्या कर सकते हैं कि सबसे अच्छा काम यही होता है कि पैलिएट किया जाए, पैलिएट किया जाए, पैलिएट किया जाए रादर देन ट्राइंग। पैलिएट से क्या होगा भाई, पेशेंट को आराम मिलेगा क्योंकि वो तो ठीक नहीं होने वाला, क्योंकि उसकी पैथोलॉजी इतनी ज्यादा बढ़ चुकी है, तो आप कोई सी भी मेडिसिन दे लोगे कोई फर्क नहीं है। ओके, देन सेकंड हेडिंग है presence of mechanical obstruction in the body. इसमें यह बताया गया कि मान लीजिए कि किसी भी तरीके का मैकेनिकल ऑब्स्ट्रक्शन आ रहा है, अब मेडिसिन तो खूब अच्छी अच्छी दे रहे हैं, लेकिन कुछ मैकेनिकल ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से कुछ foreign non non pathological foreign bodies हैं जिनकी वजह से ऑब्स्ट्रक्शन आ रहा है, है ना। तो अब उसकी वजह से क्या है कि जो हम लोग मेडिसिन तो दे रहे हैं लेकिन जो बॉडी में जो है ना चीजें ठीक नहीं हो रही। अब मान लीजिए कि मैं सुबह नहाने जा रहा हूँ, ठीक है, मैं सुबह नहाने जा रहा हूँ, मेरी टंकी से पानी आता है, मैं टैप खोलता हूँ और मेरी बाल्टी भरती है, ठीक है। अब मान लीजिए टंकी मेरी एकदम सही है, टंकी में मेरी कोई डैमेज नहीं है, टंकी एकदम मस्त है, मेरा टैप एकदम सही है, मेरे टैप में कोई वो नहीं है, लेकिन जो मेरा पाइप आ रहा है नीचे, मेरे पाइप में ब्लॉकेज है, उसमें कुछ फंस गया है। अब उसकी वजह से क्या है कि भाई पानी नहीं आ रहा। अब मैं टैप को भले ही कितना भी खोल लूं, साफ कर लूं, टंकी को कितना भी साफ कर लूं, क्या मेरी बाल्टी भरेगी टैप खोलने के बाद? नहीं भरेगी, ठीक। क्यों? क्योंकि वो जो मैकेनिकल ऑब्स्ट्रक्शन है ना वो मेरी बाल्टी को भरने ही नहीं दे रहा। तो जब तक मैं उस मैकेनिकल ऑब्स्ट्रक्शन को पाइप से क्लियर नहीं करूंगा तब तक मेरी बाल्टी भरेगी ही नहीं।
ठीक है, तो यही चीज इसमें बताई गई है कि कुछ जो नॉन पैथोलॉजिकल फॉरेन बॉडीज हैं वो अटक जाती हैं ऑरिफिस में, और जब तक उनको हम लोग है ना और प्रोड्यूस करती हैं रिफ्लेक्स सिम्टम, और जब तक हम लोग उनको क्लियर नहीं करते तब तक जो है क्योर नहीं हो। एग्जाम्पल के तौर पे परसिस्टेंट ईयर एक, यानी एक जो पेशेंट है ना भाई, उसको बहुत ज्यादा मतलब है ना कान में दर्द हो के रह गया, हो के रह गया, हम लोग मेडिसिन दे के रह गए, दे के रह गए, दे के रह गए, तब भी नहीं हो रहा। फिर हम लोग भाई क्यों, क्योंकि हमने बाद में देखा कि उसके कान में कुछ ऐसा फंसा हुआ है जिसकी वजह से भाई उसको दर्द हो रहा है, वो चाहे ईयर वैक्स हो या कोई पानी चला गया कुछ भी, तो भाई वो तो मेडिसिन से नहीं क्लियर हो सकता ना भाई, उसको तो हमें मैकेनिकली रिमूव करना होगा। ओके, सो सिंपल चीज यही। Then क्या है इसमें third heading, psychic trauma and emotional stress. मान लीजिए um, जैसे कि हम लोग पढ़ते हैं होम्योपैथी में कि कोई भी पेशेंट है उसको कोई ट्रॉमा या स्ट्रेस है, वो कॉन्टिन्यूस स्ट्रेस है, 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 वो लिए जा रहा है, लिए जा रहा है, लिए जा रहा है। तो हम लोग जब तक है ना मेडिसिन देते हैं, भाई किसी पेशेंट को माइग्रेन है, हम लोग मेडिसिन देते जा रहे हैं, माइग्रेन की देते जा रहे हैं, देते जा रहे हैं, लेकिन भैया वो स्ट्रेस लेना कम ही नहीं कर रहा है, वो कम ही नहीं कर रहा, वो सोचे जा रहा है, सोचे जा रहा है, सोचे जा रहा है, सोचे जा रहा है, तो ये कहाँ से है ना मतलब मेडिसिन इफेक्ट करेगी। सिंपल चीज है ना, कोई स्ट्रेस है, ट्रॉमा है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, तो सिंपल सी चीज ये है कि जब तक हम लोग वो उसको नहीं, उन कंडीशंस को हटाएंगे नहीं तब तक नहीं होगा। ठीक है, तो सिंपल चीज ये है कि भाई कुछ पेशेंट ऐसे होता है ना भाई आपके पास आ रहे हैं, आपने मेडिसिन दी नहीं काम कर रहा डॉक्टर साहब, आपने पेशेंट रेमेडी दी नहीं काम कर रहा डॉक्टर साहब, तो सिंपल सी चीज है कि कुछ ऐसी चीज है वो भाई जो छुपा रहा है आपको नहीं बता रहा, तो आपको वो निकलवाना है, वो स्ट्रेस वो क्या है ऐसी चीज जो सप्रेस की, बट आपको वो निकलवाना है, तब जाके वो पेशेंट कहीं क्योर होगा। ओके, then इसमें है कि नेक्स्ट पॉइंट है fourth heading, over and unnecessary usage of drugs by the patient. भाई कोई पेशेंट है भाई ड्रग्स को कुछ ज्यादा ही कुछ ज्यादा ही है ना फर्जी में यूज किए जा रहा है, छोटी मोटी चीज होती है, स्टेरॉइड्स ले रहा है, नारकोटिक्स ले रहा है, एक्सेट्रा, एनाल्जेसिक्स ले रहा है, ले रहा है, है ना, तो वो क्या कर रहा है कि उसकी वजह से जो होता है ना उसके सिम्टम्स वगैरह भी सब पैलिएट किए जा रहे हैं या सप्रेस हो रहे हैं। तो भाई जब तक वो सप्रेशन खुद से किए जा रहा है तब तक हमारी होम्योपैथिक रेमेडीज है ना वर्क ही नहीं करेंगी, तो उसके लिए क्या होगा भाई उसको वो मेडिसिन लेनी बंद करेंगी, तभी जाके हमारी होम्योपैथिक रेमेडीज जो है ना काम करेंगी। ठीक है, तो इसमें एग्जाम्पल के तौर पे दे रखा है कि परसिस्ट मतलब वही है यार, सिंपल सी चीज़ वही सारी चीज़ें रखी हैं कि जब तक है ना वो इस तरीके की मेडिसिन लेना बंद नहीं करेगा, सपरेटिव मेडिसिन है ना, तब तक हमारी होम्योपैथिक मेडिसिन वर्क नहीं करेगी, एंड then वो क्योर कैसे ही होगा। ओके, then फिर है कि the problem of diet. The problem of diet में ये है भाई हमें अपनी डाइट सुधारनी चाहिए। मान लीजिए कि है ना मुझे लेवर, फैटी लेवर है, तो भैया मुझे चिकनी चिकनी चीज़ें खानी, चिकनी चुपड़ी चीज़ें खानी बंद करनी चाहिए। जब तक मैं वो खाता रहूंगा तब तक कहाँ से क्योर हो जाएगा, है ना। भले ही डॉक्टर कितनी भी रेमेडी देता रहे, भाई मैं खा रहा हूँ, मुझे खांसी है लेकिन मैं खा रहा हूँ आइसक्रीम, है ना, खाता रहूंगा खाता रहूंगा खाता रहूंगा, डॉक्टर दवाई देता रहेगा तो क्या ठीक हो जाएगा? नहीं होगा। ओके, then क्या है lack of proper physical exercise. भाई मैं एक्सरसाइज नहीं कर रहा, मैं कह रहा हूँ कि भैया मेरे यहाँ ना दर्द हो रहा है, मेरे हाथ पैर में दर्द होता है, ये होता है, वो होता है, चला नहीं जाता। डॉक्टर ने बोला मुझे एक्सरसाइज करने को, मैं एक्सरसाइज कर ही नहीं रहा, मैं बिल्कुल पड़ा हुआ हूँ, पड़ा हुआ हूँ, पड़ा हूँ, पड़ा हूँ, सुस्ती आ रही है बिल्कुल, है ना, क्या मैं ठीक होऊंगा? नहीं, मेडिसिन देने का कोई मतलब नहीं। ठीक है, Then इसमें क्या है कि नेक्स्ट हेडिंग है obstacles from the physician side. अब क्या है, अब हम लोग वो सारी दिक्कतें पढ़ेंगे कि कौन कौन से ऑब्स्टिकल है जो फिजिशियन की साइड से आ सकती हैं। अभी तक हमने पेशेंट की साइड से पढ़ा, हम लोग फिजिशियन की साइड से। तो सबसे पहला ऑब्स्टिकल है जो फिजिशियन की साइड से आ सकता है वो होता है कि selecting the similimum alone is not sufficient, यानी कि सिर्फ और सिर्फ आपने सिमिलिमम रेमेडी जो है ना सिलेक्ट कर दी और आपने कहा कि बस काम खत्म भैया मेरा, तो अब मुझे कुछ नहीं करना। नहीं, आपको प्रॉपर मिस्टेक सॉरी सिमिलिमम रेमेडी के साथ आपको व्हीकल कौन सा चूज करना है, आपको पोटेंसी कौन सी चूज करनी है, डोज कितनी रखनी है, रिपीटेशन कितना रखना है, वो सब चीजें जरूरी हैं। वो उन सब चीजों में अगर आप गड़बड़ करते हैं तो फिर जो है ना क्योर नहीं होगा। तो ठीक है, वही सारी चीजें इसमें बताई गई हैं, है ना। Then दूसरा क्या है कि the physician himself may get be carried away by the patient narration. इसमें क्या बताया गया है कि फिजिशियन जो होता है केस टेकिंग के दौरान फिजिशियन को जो है न्यूट्रल रहना चाहिए, उसको किसी भी तरीके का प्रेजुडाइज्ड नहीं होना चाहिए, पहली चीज। या दूसरी चीज क्या हो, प्रेजुडाइज नहीं होना चाहिए। या दूसरी चीज, जैसे कई बार क्या होता है ना कि पेशेंट आता है और पेशेंट अपनी चीजों को बहुत ज्यादा बढ़ा चढ़ा के बताता है, एग्जैचुरेट करके बताता है। वो इस चीज को इस वजह से एग्जैचुरेट करके बताता है कि डॉक्टर साहब मेरे पे और ध्यान देंगे, अगर मैं ज्यादा और ज्यादा बढ़ा बढ़ा के बताऊंगा तो डॉक्टर साहब मुझे और अच्छी दवाई देंगे, तो इस चीज की वजह से बताता है। और डॉक्टर मान लो अगर भाई जो पेशेंट बताया जा रहा बताया जा रहा, डॉक्टर वही मान के बैठ गया है ना, वो खुद से ऑब्जर्व नहीं कर रहा, अपना ऑब्जर्वेशन नहीं देख रहा, तो इसकी वजह से क्या होता है कि रेमेडी गड़बड़ हो जाती है। तो पेशेंट डॉक्टर को क्या करना चाहिए कि खुद से ध्यान देना चाहिए। पेशेंट जो बता रहा है न्यूट्रल होके, वो बोल रहा है डॉक्टर साहब मेरे इतना दर्द हो रहा है ना कि मैं क्या ही बोलूंगा ना, मेरी तो जान निकली जा रही है, ये वो दुनिया भर की पता नहीं क्या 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 चीजें। डॉक्टर को खुद से भी है ना ऑब्जर्व करना चाहिए, भाई वो जो बता रहा है सही बता रहा है कि नहीं बता रहा, और भी सिम्टम्स से है ना पता लगता है, है ना, तो वो चीज़ है ना। तो सिंपल सी चीज़ है, डॉक्टर को कभी भी है ना पेशेंट के फ्लो में नहीं बैठ जाना चाहिए। और दूसरी चीज़ है ना कि उसको प्रेजुडाइज नहीं होना चाहिए। ओके, then third क्या है, prescribing solely on the basis of keynote symptom. Main point, ठीक है, मार्क कीजिएगा कि हमें पे फिजिशियन को ना सिर्फ और सिर्फ कीनोट सिम्टम पे है ना प्रिस्क्राइब नहीं करना चाहिए। भाई हमने अपनी एलेंस की नोट खोली, ये देखो ये सिम्टम हमें मिला, इसका मतलब ये, ये सिम्टम, बस एक सिम्टम हमने पकड़ लिया, ये सिम्टम मतलब ये, ऐसा नहीं करना चाहिए। रीजन इसका पता है क्या है कि आपने मान लीजिए किसी कीनोट सिम्टम पे प्रिस्क्राइब कर दी, लेकिन जो क्या है टोटलिटी उसकी निकल के आई, जो हमने उसकी केस टेकिंग के दौरान टोटलिटी निकल के आई वो इंडिकेट कर रही थी अलग रेमेडी, है ना, और आपने सिर्फ और सिर्फ एक कीनोट सिम्टम के बेसिस पे आपने उसको रेमेडी प्रिस्क्राइब कर दी, तो वो तो चॉइस ऑफ रेमेडी ही गलत हो गई फिर, ठीक है। तो आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। Then है फिर obstacles from the remedial side, यानी मेडिसिन की साइड से क्या क्या ऑब्स्टिकल्स आ सकती हैं मेडिसिन की वजह से। तो सबसे पहले क्या है कि लैक ऑफ जेन्युइन मेडिसिन। देखो जैसे कि मैंने बताया, पहले बताया था कि होम्योपैथी में क्या होता है कि क्वालिटी ऑफ the medicine ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है एज कंपेयर टू क्वालिटी। तो अगर मान लीजिए आपने लोकल मेडिसिन यूज की, सस्ती वाली है ना, उसकी क्वालिटी अच्छी नहीं है, तो वो कहाँ से क्योर करेगी, ठीक है।
तो सिंपल सी चीज़ वही है, जो मेडिसिन यूज़ करनी है हमें स्टैंडर्ड मेडिसिन यूज़ करनी है, है ना, और जो डिस्पेंसिंग भी करनी है उसकी जो स्टैंडर्ड्स हैं उसके उसी के बेसिस पे डिस्पेंसिंग करनी है, तभी वो क्योर होगा, है ना। देन फिर लास्ट में है कि poor drug proving. Poor drug proving में क्या है कि आपने ड्रग प्रूविंग अच्छे से की नहीं है, कुछ ही कट गया। पुअर ड्रग प्रूविंग मतलब आपने ड्रग प्रूविंग अच्छे से की नहीं है, है ना, ना सही से पेशेंट से सिम्टम्स लिए हैं, सही से नोट नहीं किए, ड्रग प्रूविंग गड़बड़ कर दी। भाई ड्रग प्रूविंग ही गलत कर दी तो फिर मटेरा में गलत लिखा जाएगा, मटेरा में गलत लिखा जाएगा, फिर है ना, फिर वहां पे जो है ना पेशेंट को दोगे तो वो कहाँ से ही सही होगा, क्योंकि सिम्टम तो है ना गड़बड़ कर जाएंगे ना, तो कहाँ से ही पेशेंट क्योर होगा, ठीक है। तो ये था obstacles from the remedial side, and ये कंप्लीट था total aphorism number third and aphorism number four. तो ये वीडियो यहीं पे कंप्लीट होता है। तो आई होप कि आपको सब समझ में आया होगा। एंड अगर आप इसी के साथ ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा एंड कमेंट जरूर कीजिएगा, ताकि मैं आगे ये सीरीज है ना कंटिन्यू कर सकूं। अगर इस सीरीज पे मुझे अच्छा रिस्पॉन्स मिला तो मैं वीडियोस को कंटिन्यू करूंगा, अगर नहीं मिला तो फिर देखते हैं। सो, इस वीडियो के लिए इतना ही, थैंक यू।